असोसियेटेड जनरल लिमिटेड एजेल कम्पनी के मामले में आज राहूल गांधी कॉंग्रेस के नेता इन्हें इडी ने बुलाया था और इस बात के उपर पूरे देश में कॉंग्रेस ने हंगामा खड़ा करके ये प्रयास किया कि मानो उनको विक्टिमाइज किया जा रहा है किन्तु एजेल ये कम्पनी 1930 में तयार हुई थी भारतिय स्वातंत्र संग्राम को एक न्यूस पेपर एक मुखपत्र चाहिए इस दुरुष्टी से स्वातंत्र संग्राम सेनानियों ने एजेल की स्थापना की थी पाच हजार स्वातंत्र संग्राम सेनानी एजेल के शेयर होलर्डर्स थे उन्ही की मालकियत एजेल के उपर थी 2010 में श्रिमान राहूल गांधी जी इनके परिवार ने यंग इंडिया नामक एक कम्पनी तयार की और पूरे एजेल के शेयर्स और उसकी 2000 करोड रुपे की संपत्ती यह यंग इंडिया इस कम्पनी को हैंड वर कर दी गई उसमें ट्रांसफर कर दी गई मात्र पाच लाख रुपे खर्चा करके यंग इंडिया कम्पनी शुरू की गई थी और स्वतंत्र संग्राम सेनानियों के मालकियत की AJL को और 2000 क्रोड की उसकी संपत्ति को उन्होंने हतिया लिया इसके उपर जब कॉर्ट में सुनवाई हुई तो देल्ली हाई कॉर्ट ने इसमें निर्णे देते समय कहा कि AJL और यंग इंडियन के बीच जो शेर ट्रांसफर हुआ है वो भ्रष्टाचार से प्रेरित है और उनकी टिपड़ी थी इंटायर ट्रांसफरिंग दे शेर्स अफ एजेल तो यंग इंडिया सीधे सीधे इसको भ्रष्टाचार से प्रेरित ये हाई कोर्ट ने बताने के बाद इडी ने इसमें कारवाई शुरू की होना तो ये चाहिए था कि जो हमारे स्वतंतरता संगराम सेनानियों ने तैयार की हुई कमपनी है ये राष्ट्रिय धरोहर है इसका राष्ट्री करण होना चाहिए था ये राष्ट्र के नाम होनी चाहिए थी लेकिन उसकी 2000 क्रोड की संपत्ती पर आख रखके उसको जिस प्रकार से राहूल गांधी और उनके परिवार ने हतियाया मैं ऐसा मानता हूं कि एक प्रकार से बहुत बड़ी लूट है और इसी के कारण कि इस प्रकार से उनको बुलाया गया है जो कॉंग्रेस पार्टी ये दिखाने का प्रयास कर रही है कि एजन्सिया उनको विक्टिमाइज कर रही है बिल्कुल गलत है बिल्कुल सीधे सीधे सबूत इसमें दिखाई पड़ते एक और बाग दिल्ली में एक पोस्टर दिखने को मिला जिस पर वो कहते मैं राहूल गांधी हूँ मैं सावर कर नहीं हूँ मैं माफी नहीं मांगूंगा स्वतंत्रवीर सावर करने देश के लिए देश की स्वतंत्रता के लिए 11 वर्ष अंदमान के सेलूलर जेल में कोलू चलाया उनके जितना लंबा समय कोई भी स्वतंत्र संग्राम सेनानी काले पानी के लिए जेल में नहीं रहा और ऐसे सावर कर को अपमानित करते हुए और स्वतंत्र संग्राम सेनानियों की कमपनी को हड़पकर 2000 करोड का प्रष्टाचार करने वाले ये मैं तो ऐसा मांगता हुँ कि सावर करजी का अपमान करने के लिए देश की माफी मांगे मैंने बहुत शाप शब्दों में अभी बताया कि AJL की 2000 करोड की संपत्ती स्वतंत्र संग्राम सेनानियों की संपत्ती अपनी 5 लाख रुपे की कमपनी खोल कर हड़पने का काम रहूल गांधी जी और उनके परिवार ने किया ये स्पष्ट रूप से जब हाइकोर्ट में एस्टैबलिश हुआ उसके बाद एजन्सिया काम कर रही है इस देश में आम आडमी के लिए एक नयाय और गांधी परिवार के लिए दुसरा नयाय नहीं हो सकता कोई भी भरष्टाचार करता है तो उसके उपर करवाई होगी एजन्सिया करेगी कॉंग्रेस जितना विक्तिम कार्ड खेले ये कारवाई हाई कोर्ट के निरने के बाद हो रही है और पुक्ता सुबूतों के साथ हो रही है लेटेश अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्स्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दवाना मत देए